giant Santa Claus मुझे माफ कर दो, मैं evil snowman नहीं जानता था कि तुम इतने ज्यादा पावरफुल होगे, इसीलिए मुझे इस बार छोड़ दो।
नहीं evil snowman, तुमने मेरे लॉस सैंटोस में काफी ज्यादा तबाही मचाई है, इसीलिए आज मैं तुम्हें बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। सो गाइस यार लॉस सैंटोस में evil snowman ने हमला कर दिया है और ये देखो यार इसने हमें कितनी ज्यादा दूर फेंका है। तो चल जल्दी से shinchan यार, अभी हमें यहाँ पर अपने giant santa claus को बुलाना होगा, वरना भाई लोग यार जो ये evil snowman है ना, ये तो हमें छोड़ने ही नहीं वाला है। और ये देखो यार जो ये evil snowman है ना, ये अभी भी मेरे पीछे पड़ा हुआ है। यार मुझे यहाँ पर अपने अवेंजर्स की पावर को एक करना पड़ेगा, वरना भाई लोग यार हम तो इस evil snowman को कभी भी नहीं हरा सकते हैं। और अभी यार मैं इस दीवार के पीछे छुप जाता हूँ, लेकिन अरे नहीं यार इसने तो मुझे यहाँ पर भी पकड़ लिया है। तो चलो गाइस यार अभी मैं अपने shinchan को लेकर जल्दी से पहुंचता हूं अपने किसी अवेंजर की लोकेशन पर। सो ऑलराइट गाइस, अभी यहाँ पर मुझे थोर की लोकेशन पता चली है और यार हमारा थोर भी हमें बुला रहा था। तो चलो यार अभी मैं जल्दी से अपने थोर के पास चलता हूँ। और ये देखो हमारा थोर तो यहाँ पर ही खड़ा है। अरे थोर यार तुम्हें पता है हमारी सिटी में क्या हो रहा है?
हाँ फ्रैंकलिन, मैं जानता हूँ कि अभी एक evil snowman ने हमारी धरती पर हमला कर दिया है।
अरे तो थोर यार तुम्हें यहाँ पर कुछ करना चाहिए यार। देखो यार उस evil snowman ने हमारे पूरे लॉस सैंटोस को जमा के रख दिया है, इसीलिए यार हमें यहाँ पर कुछ करना होगा।
लेकिन फ्रैंकलिन हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं?
अरे थोर यार मेरे पास एक आइडिया है। गाइस यार अगर हम अपने तीन सबसे पावरफुल अवेंजर्स की पावर को एक कर देंगे तो उसके बाद यार हम अपने giant santa claus को बुला सकते हैं, जो कि इस evil snowman को भी हरा सकता है। तो थोर यार मुझे तुम्हारे यहाँ पर हथौड़े की जरूरत है।
तो ठीक है फ्रैंकलिन, अभी मैं तुम्हें थोर का हथौड़ा देता हूँ, लेकिन उससे पहले गाइज अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी जल्दी से हमारी वीडियो को लाइक कर दो।
सो ऑसम भाई लोग यार अभी हमारे पास यहाँ पर हमारे थोर की पावर आ चुकी है। और ये देखो यार हमारे थोर का हथौड़ा, सच में यार हमारे थोर का हथौड़ा तो काफी ज्यादा पावरफुल है। और ये देखो यार जैसे ही मैंने थोर का हथौड़ा उठाया ना, मैं भी एक एकदम वर्दी बन चुका हूं। तो चलो यार यहाँ पर मैं अपने हैमर की पावर ट्राई करता हूं। और ये देखो मैंने इस कार का भाई क्या हाल कर दिया है। हमारे थोर का हथौड़ा तो गाइस सच में काफी ज्यादा पावरफुल है। और यार अगर मेरे सामने अभी वो evil snowman आएगा ना तो मैं उसे तो भाई छोड़ने तो बिल्कुल भी नहीं वाला हूं। और अभी यहां पर मैं अपने ना गॉड ब्लास्ट की पावर ट्राई करूंगा। तो मेरे सामने ये कार है, तो ये देखो मेरी पावर कितनी ज्यादा औसम है।
सच में यार जो हमारा थोर का हथौड़ा है ना गाइज, ये तो काफी ज्यादा पावरफुल है। तो चलो यार मुझे यहाँ पर ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। और यार अभी हमने ना यहाँ पर अपने थोर के हथौड़े की काफी ज्यादा पावर ट्राई कर लिया है और मेरे अंदर एनर्जी देखो यार अभी भी काफी ज्यादा है, इसीलिए मैं यहाँ पर क्या ट्राई कर सकता हूँ, मैं ना यार यहाँ पर अपने हैमर की सबसे पावरफुल एनर्जी का यूज करने वाला हूँ। इसीलिए गाइज यार आप हमारी वीडियो को लाइक कर देना। तो ये देखो हमारे थोर की सबसे मैक्स पावर को, और आज मैं तुम्हें बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा। और ये देखो मैंने इस खंभे को भाई बिल्कुल ही तबाह कर दिया है। तो चलो गाइस यार अभी हमारे पास यहाँ पर हमारे थोर का हथौड़ा आ चुका है, लेकिन अभी मुझे यहाँ पर अपने दूसरे अवेंजर को ढूंढना चाहिए। सो गाइज अभी यहाँ पर मैं अपने दूसरे सुपर हीरो की लोकेशन पर आ चुका हूँ और मुझे यार यहाँ पर कोई अवेंजर दिख तो नहीं रहा है, लेकिन यार मेरा हथौड़ा मुझे बता रहा है कि हमें यहाँ पर कोई मिलने वाला है। तो चलो ये देखो हमें यहाँ पर हमारा स्पाइडरमैन भी मिल चुका है। तो स्पाइडरमैन यार तुम कैसे हो?
फ्रैंकलिन मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन तुम्हारे पास ये थोर का हैमर क्या कर रहा है?
अरे स्पाइडरमैन यार अभी हमारी सिटी में एक जायंट एविल स्नोमैन आ चुका है और उसने यार हमारी पूरी की पूरी सिटी को जमा दिया है, इसीलिए यार मैं यहाँ पर थोर का हथौड़ा लाया हूँ।
लेकिन फ्रैंकलिन तुम थोर के हथौड़े से क्या करने वाले हो?
अरे दरअसल स्पाइडरमैन यार मैंने ना यहाँ पर अभी दिमाग लगाया है, क्योंकि यार एविल स्नोमैन को हराना ना काफी ज्यादा मुश्किल है, इसीलिए यार यहाँ पर मैं तीन सुपर हीरो की पावर इकट्ठा कर रहा हूँ, जिसमें से कि यार मेरे पास थोर का हैमर तो आ चुका है, इसीलिए यार मैं यहाँ पर तुम्हारी पावर लेने आया हूँ।
ठीक है फ्रैंकलिन तुम मेरी पावर ले सकते हो, लेकिन गाइज उससे पहले अगर आपने मेरे लिए comment में स्पाइडरमैन नहीं लिखा है तो जल्दी जल्दी से comment में स्पाइडरमैन लिख दो।
अरे हाँ गाइज यार अगर आपने हमारे स्पाइडरमैन के लिए comment नहीं किया ना तो प्लीज यार जल्दी जल्दी से हमारे स्पाइडरमैन के लिए comment कर दो। तो चलो यार अभी हमारा स्पाइडरमैन हमें अपनी पावर दे रहा है। So guys three two one. So awesome भाई लोग यार मुझे लगता है कि हमारे स्पाइडरमैन ने मुझे अपनी पावर दे दी है, क्योंकि यार मेरे पास ना हमारे स्पाइडरमैन के ये वेब स्विंग्स आ चुके हैं, जो कि हमारे स्पाइडरमैन की ना सबसे ताकतवर पावर है। तो चलो यार यहाँ पर अभी क्राइम हो रहा है, इसीलिए मैं अपने स्पाइडरमैन की पावर के साथ यहाँ पर आता हूँ। और ये देखो यार मेरे स्विंग कितने ज्यादा सही है। और यार ये क्राइम कर रहे हैं क्या यहाँ पर? ये तो यार इनके पास काफी ज्यादा गोलियां हैं, इसीलिए आज मैं इन्हें बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। और यार हमारे स्पाइडरमैन के पास भाई क्या क्या पावर है। तो चलो यार यहाँ पर हमारे स्पाइडरमैन के पास ना स्पाइडर ड्रोन्स है, तो मैं इन्हें यहाँ पर छोड़ देता हूँ। और ये देखो यार मेरे जो स्पाइडर ड्रोन्स है गाइस यार ये तो इन्हें काफी गंदे तरीके से मार रहे हैं।
और यार जो ये मेरे स्पाइडर ड्रोन्स है ना, ये यहाँ पर मेरी सिचुएशन को कंट्रोल कर लेंगे, इसीलिए अभी हमें यहाँ से जल्दी से चलना चाहिए। और यार आप मुझे ये बताओ comment में कि आपको हमारे स्पाइडरमैन के ये वेब स्विंग्स कैसे लगते हैं। मुझे तो यार ये सच में काफी ज्यादा औसम लगते हैं। तो चलो गाइज यार अभी हम जल्दी से चलते हैं हमारे अगले अवेंजर की लोकेशन पर। सो भाई लोग यार अभी हम यहाँ पर अपने hulk को ढूंढते ढूंढते काफी ज्यादा दूर आ चुके हैं और मुझे ना यहाँ पर अपना hulk मिला तो है। तो चलो यार अभी हम जल्दी से अपने hulk से बातें करते हैं। हेलो ग्रीन hulk.
अरे फ्रैंकलिन, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? और अभी हमारी सिटी में इतनी ज्यादा ठंड कैसे बढ़ चुकी है?
अरे दरअसल hulk यार अभी हमारी सिटी में ना एक एविल स्नोमैन आ चुका है, इसीलिए यार मुझे उसे हराने के लिए तुम्हारी पावर की जरूरत है।
लेकिन फ्रैंकलिन, तुम्हें उसके लिए मेरी पावर की जरूरत क्यों है? मैं अकेला ही उस एविल स्नोमैन को हरा सकता हूँ।
अरे नहीं hulk यार, उसे हराना ना बिल्कुल भी बच्चों का खेल नहीं है। और यार अगर हमें उसे हराना है ना तो हमें यहाँ पर अपने सभी अवेंजर्स की पावर को एक करना होगा। इसीलिए यार अभी मेरे पास यहाँ पर हमारे स्पाइडरमैन और थोर की पावर आ चुकी है, इसीलिए यार प्लीज अभी तुम भी मुझे अपनी पावर दे दो।
ठीक है फ्रैंकलिन, अभी मैं तुम्हें अपनी पावर दे रहा हूँ, लेकिन गाइस उससे पहले आप मुझे comment में ये बताओ कि आपको स्पाइडरमैन अच्छा लगता है या फिर ग्रीन hulk. अगर आपको मैं अच्छा लगता हूँ तो जल्दी जल्दी से comment में hulk लिख दो।
अरे ये क्या भाई लोग यार, हमारा hulk भी यहाँ पर ना वोटिंग करवाना चाहता है, इसीलिए प्लीज यार आप ना हमारे hulk के लिए एक बार comment कर दो। तो चलो hulk यार अभी तुम मुझे अपनी जल्दी सी पावर दे दो। So guys 3 2 1। So awesome भाई लोग यार, जैसे ही अभी हमारे पास यहाँ पर हमारे hulk की पावर आई है, मेरी जंप काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। और यार जो मेरी स्ट्रेंथ है ना वो भी सच में काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। ये देखो जब मैं यहां पर पंच कर रहा हूं ना तो भाई कैसे एनर्जी निकल रही है। अभी आप यहां पर देखना, ये देखो यार मुझे ना हमारे hulk की यही एनर्जी सबसे ज्यादा पसंद आती है। तो यार यहाँ पर अभी मैं इस कार को उठा के दिखाता हूँ। तो ये देखो हमारा hulk भाई एक कार को बिल्कुल एक ही हाथ से उठा सकता है और मैं इसे ना इसमें फेंक के मारता हूँ। सच में यार जो हमारा hulk है ना गाइज वो काफी ज्यादा ही पावरफुल है और मुझे ना इसीलिए हमारा hulk सबसे ज्यादा पसंद आता है, क्योंकि यार देखो मैंने कितने बड़े ट्रक को भी उठा रखा है और अभी यार मैं इसे इसमें फेंक के मारूंगा और ये पूरी तरीके से ब्लास्ट हो चुका है। तो चलो यार अभी मुझे यहाँ पर अपने आयरन मैन के पास पहुंचना होगा, क्योंकि गाइस यार जो हमारा आयरन मैन है ना वही हमारे santa claus को ला सकता है। तो चलो यार अभी हम जल्दी से चलते हैं हमारे आयरन मैन के मेंशन पर। सो गाइज अभी यहाँ पर मुझे अपना आयरन मैन भी मिल चुका है। तो आयरन मैन यार तुम मुझे क्यों बुला रहे थे?
फ्रैंकलिन, दरअसल अभी हमारी सिटी में एक काफी बड़ा खतरा आ चुका है और उस खतरे का नाम एक एविल स्नोमैन है। और अगर वो खतरा हमारी दुनिया में रहता है तो वो हमारी पूरी की पूरी दुनिया को तबाह कर देगा।
अरे हाँ आयरन मैन यार, ये सभी बातें मैं जानता हूँ, इसीलिए यार यहाँ पर ना मैंने अभी एक काम किया है, मैंने अपने थोर, hulk और स्पाइडरमैन की पावर को इकट्ठा कर लिया है और यार अभी यहाँ पर मैं तुम्हारी हेल्प भी कर सकता हूँ।
फ्रैंकलिन, तुमने ये बहुत ही अच्छा किया, क्योंकि इस एविल स्नोमैन को हराने के लिए हमें यहाँ पर अपने giant santa claus को बुलाना होगा, क्योंकि ये एविल स्नोमैन हमारी santa claus की दुनिया से आया है।
अरे लेकिन आयरन मैन यार, हम यहाँ पर अपने santa claus को बुलाएंगे कैसे यार?
फ्रैंकलिन, अभी तुम्हारे पास हमारे सभी अवेंजर्स की पावर हो चुकी है, इसीलिए अभी मैं तुम्हें यहाँ पर अपना सूट दूंगा, जिसकी मदद से तुम santa claus की दुनिया में जाकर santa claus को बुला सकते हो। तो ये लो मेरे सूट को।
तो चलो गाइज यार, अभी हमारे आयरन मैन ने मुझे अपना एक सूट दे दिया है जो कि हमारा मार्क 47 है। और यार अभी मेरे पास यहाँ पर हमारे सभी अवेंजर्स की पावर हो चुकी है ना, इसीलिए यार अभी हम अपने santa claus की दुनिया में जाकर उन्हें बुला सकते हैं। तो चलो गाइज यार, अभी हम जल्दी से चलते हैं हमारे santa claus की दुनिया में।
Jingle bell jingle bell jingle on the way. Iron Man तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो?
अरे santa claus यार, मैं आयरन मैन नहीं हूँ, मैं आयरन मैन के सूट में ना फ्रैंकलिन हूँ और यार मैं तुम्हारी यहाँ पर हेल्प लेने आया हूँ।
हो हो हो, लेकिन फ्रैंकलिन तुम्हें मेरी यहाँ पर किस तरीके की मदद की जरूरत है?
अरे दरअसल giant santa claus यार, अभी हमारी दुनिया में ना एक एविल स्नोमैन आ चुका है और यार हमारा टोनी स्टार्क हमें बता रहा था कि यार वो ना तुम्हारी दुनिया से आया है, इसीलिए यार अभी तुम्हें उसे हराना होगा।
अरे ये क्या बोल रहे हो फ्रैंकलिन तुम, वो एविल स्नोमैन तो काफी ज्यादा खतरनाक है और अगर वो तुम्हारी दुनिया में ज्यादा देर तक रहेगा तो वो तुम्हारी दुनिया को पूरी तरीके से जमा सकता है।
अरे नहीं santa claus यार, मुझे ना यहाँ पर इसी चीज का डर था, तो प्लीज यार अभी तुम यहाँ पर हमारी हेल्प कर दो।
तो ठीक है गाइज, अभी मैं उस एविल स्नोमैन को हराने जा रहा हूँ, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे लिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जल्दी से लाल कलर के बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो।
सो ऑसम गाइस यार, अभी हमारे santa claus हमारी यहाँ पर हेल्प करने को आ चुके हैं और यार इनका साइज ना काफी ज्यादा जाइंट है और मुझे तो यार ऐसा लगता है कि हमारे giant santa claus के आगे ना वो यार हमारा एविल स्नोमैन तो कुछ भी नहीं कर सकता है, क्योंकि हमारे santa claus के पास यार बहुत ही ज्यादा पावर है। और वैसे भी यार अभी यहाँ पर christmas आ चुकी है तो यार इनकी पावर तो और भी ज्यादा बढ़ चुकी है। तो यहाँ पर देखो जब ये पंच करती है ना तो कैसे भाई बिल्कुल आंधी जैसी आ जाती है। ये देखो यहाँ पर बिल्कुल एक तूफान जैसा आ रहा है। और यार अभी यहाँ पर मैं जल्दी से अपनी दुनिया में चलता हूँ ताकि यार वहां पर जाकर हम उस स्नोमैन को अच्छा सबक सिखा सके।
सो भाई लोग यार अभी ये एविल स्नोमैन यहाँ पर आ चुका है और इसे यार मैं बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला हूँ। और यार हमारे santa तो इसे काफी गंदे तरीके से मार रहे हैं। अरे लेकिन यार इन्होंने तो हमारे santa claus को गिरा दिया, लेकिन यार हमारे santa claus ने इन्हें क्या ही तो मारा है। ये देखो अभी मैं इसे उठा लेता हूँ और यार अभी मैंने इस एविल स्नोमैन को उठा लिया ना, तो मैं इसे पानी में फेंक के देखता हूँ ताकि यार ये पिघल जाए। लेकिन भाई इसका तो पानी में भी कुछ नहीं हो रहा है। मुझे ना ऐसा लग रहा है गाइज जो ये पानी में जाके ना थोड़ा बहुत तो इसकी पावर कमजोर हो ही होंगी। तो यार ये देखो, अरे नहीं यार हमारे santa claus तो इनके आगे कमजोर पड़ रहे हैं, लेकिन यार अभी मुझे यहाँ पर अपनी पावर्स को इकट्ठा करना पड़ेगा। तो ये देखा एविल स्नोमैन, आज मैं तुझे बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। और ये देखो मैं इसके सर पर बहुत ही गंदे वाला पंच करने वाला हूं। और इसी के साथ हमने यहाँ पर इस स्नोमैन को उठा लिया है। और यार अभी ना इसे मैं बिल्कुल पानी में छोड़ाऊंगा ताकि ये हमारी दुनिया से काफी ज्यादा दूर चला जाए। तो ये देखो यार अभी हमने इसे यहाँ पर पानी में छोड़ दिया है। तो चलो गाइज यार हमारे santa claus ने यहाँ पर उस एविल स्नोमैन को यार काफी गंदे तरीके से हराया है। सो यार आपको हमारे santa claus कैसे लगे जल्दी जल्दी हमें comment में बताओ। और यार अगर आप भी चाहते हो कि आपकी christmas पर आपको काफी ज्यादा गिफ्ट मिले तो यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लो, ताकि जब भी हम अपनी और भी ऐसी वीडियो डालें तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए।